असम में विधानसभा चुनाव में जीत हासिल करने के लिए Congress और BJP आमने सामने हैं। दोनों ही दल सत्ता तक पहुंचने के लिए नई नई रणनीतियां अपना रहे हैं, लेकिन Congress और BJP चुनावी प्रचार में केवल एक ही नेता का नाम ले रहे हैं, वो है Congress के दिग्गज नेता और राज्य के पूर्व सीएम Tarun Gogoi. अब Congress का तो समझ आता है, लेकिन BJP के राग अलापने का मतलब समझ से परे है। लेकिन इसके सियासी मायने निकाले जाएं तो BJP गोगोई के सहारे ही सियासी फायदा लेने की कोशिश कर रही है।
BJP की सियासी चाल से हर कोई वाकिफ है। सब जानते हैं कि BJP अपने फायदे के बिना कोई भी काम नहीं करती है। यहां तक कि चुनाव जीतने के लिए वो विपक्षी दल के नेता के नाम को भुनाने से भी पीछे नहीं हटती है। असम में इस वक्त BJP नेताओं की जुबान पर केवल Congress के दिग्गज नेता और राज्य के पूर्व सीएम Tarun Gogoi का ही नाम है। चौंकाने वाली बात यह है कि पिछले चुनाव में BJP ने उनके 15 साल के शासनकाल के मुद्दे पर ही असम में पहली बार जीत दर्ज की थी, लेकिन अब जब वो नहीं है तो BJP उन्हें राज्य के अस्मिता के प्रतीक के रूप में पेश कर रही है। इतना ही नहीं, मोदी सरकार ने इसी साल गणतंत्र दिवस के मौके पर उन्हें पद्म भूषण सम्मान से नवाजा था। साथ ही अब तक BJP की कोई ऐसी चुनावी सभा नहीं हुई है जिसमें किसी न किसी रूप में गोगोई की तारीफ ना की गई हो। BJP की इस तारीफ के तार सीधा-सीधा चुनाव से जोड़ते हैं। दरअसल राज्य की सियासत में वो गिने चुने कद्दावर नेताओं में थे। उनके चेहरे के जरिए Congress 2006 से 2016 तक लगातार सत्ता में रही। उन्हें इस बात का भी श्रेय दिया जाता था कि उन्होंने राज्य में दशकों से चले आ रहे हंगामे को खत्म कर विकास और अमन चैन का दौर स्थापित किया। वो अहोम समाज से आते थे, जो कि खांटी असमिया पहचान से जुड़ा है। ऊपरी असम के हिस्से में अहोम समाज को दबदबे वाला माना जाता है। कहा जाता है कि जिसने ऊपरी असम जीता, सत्ता उसी की होती है। इसलिए BJP बार-बार गोगोई को याद कर असम की अस्मिता के सहारे फिर से सत्ता पर काबिज होने की कोशिश कर रही है। Tarun Gogoi का नाम लेने की एक दूसरी वजह यह भी है कि तमाम सर्वे बता रहे हैं कि अब की बार सूबे से BJP की विदाई तय है। उसे Congress के नेतृत्व में बने महागठबंधन से ही सबसे बड़ी चुनौती मिल रही है। साथ ही पड़ोसी मुल्क के लोगों को भारत की नागरिकता देने का मुद्दा भी BJP के लिए भारी पड़ रहा है। ऐसे में BJP Tarun Gogoi के जरिए खुद के लिए सुकून तलाश रही है। अब देखना होगा कि क्या गोगोई का दाव उसकी गोद में जीत डालता है या फिर पूर्वोत्तर में उसकी हार की वजह बनता है। db live ki report.